100 Girlfriends How Really Really Love You के एपिसोड 8 के सुरत में हम देखते हैं सिंगर्स मेडिशिन को केमिस्टी लेप से लाने के लिए हम रेंतारों और कुसूरी दौड लगाते हैं रेंतारों के पीछे उसकी चारों Girlfriends भी थी जब ओ दोनों स्कूल के कॉरिडर से जा रहे थे तब भी वाइस प्रिंसिपल उनके पीछे लग जाते हैं उन्हें देखकर कुसूरी तो काफी जाधा डर गई थी और ओ अपने हाथ में जो फॉर्मूले था वाइस प्रिंसिपल के उपर फेक देती है जब कुसूरी ये सब सोच रही थी तब ही रेंतारों के Girlfriends उसके पीछे लग जाते हैं यहां पर रेंतारों कुसूरी को पकड़ कर भागने लगता है और पीछे कौन रेंतारों के पहले किस करेगा ये लेकर चारों Girlfriends जगडने लगते हैं बोलता है कुसुरी हम हमारे रस्थे को अलग fed कर देते हिं और अलग अलग रस्थे जाने लगते हैं ज़ीजुका रांट रोग के पीछे पर जाती है औच से भागते भागते गिर जाती है जिसे कर ब्स अतर अपनी जॉंबी मोड में आकर रेंटरों को किस करने लगती है जैसे कि रेंटरों को याद ही नहीं था जीजु का भी एक किस जॉंबी बन गई है वह समय तक किस करते हैं लेकिन रेंटरों उसे पीछे करकर हांगर में टांग कर दोड कर चला जाता है वहां से जीजु का जैसे पकड़ लेते हैं और उसे किस करने लगते हैं और यह किस भी बहुत ज़्यादा समय के लिए चलता है अभी रेंटर को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था और सोचता है इनको तो सिर्फ किसी चाहिए ना और हाकारी काराने की फेस को दूसरे के सामने कर देता है और हम देखते हैं हाकारी और काराने एक दूसरे को किस करने लगते हैं और एक बार किस करने के बाद एक समय के लिए रुखते हैं जिसे देखकर रेंतारो थोड़ा इंसन में पढ़ जाता है लेकिन ओ दोनों फिर से किस करने लगते हैं रेंतरो सोचता है ये मेडिशिन तो लवर्स के लिए बना आई आया था किस करने के लिए इसका मतलब हाकारी और काराने के बीज में ओ बाला प्यारी जिसे देखते रेंतरो थोड़ा इमुसनल हो जाता है और ओ दोनो लगातर किस कर रहे थे वहां से रेंतरो भागने लगता है फिर से लेकिन उसे फिर से नानो मिल जाती है नानो जैसे रेंतरों को देखती है वो उसके पीछे लग जाती है रेंतरों छुपने के लिए एक आलमारी की पीछे चला जाता है और वो देखता है उस आलमारी के अंदर कुसूरी छुपी थी कुसूरी रेंतरों को बोलती है और नानो की बज़ाय से लाप में नहीं जा पा रही है रेंतरों बोलता है क्यों नानो तो मेरे पीछ लगी है ना सायद उसे पता चल गया है हम दोनों मिलकर काम कर रहे हैं कुसूरी बोलती है मेरे पास एक आइडिया है तुम नानो को भढ़काओ और मैं केमिस्टर लाब में जाकर मेडिसिन ला देती हूँ रेंतर बोलता है मुझे नहीं लगता ये काम आएगा क्योंकि नानो बहुत चला आगे रेंतरो बहुत सोचने लगता है क्या करना है उसे देखकर कुसूरी रोने लगती है और बोलती है मैं हमेशा से ही एसी हूँ इसलिए तो मुझे सब छोड़ कर चले जाते हैं क्योंकि मैं हमेशा दबाई के बारे में सोचते रहती हूँ लेकिन मैं नहीं चाहती हूँ कि रेंटरो भी मुझे छोड़ कर चला जाए बोलती है मैं हमेशा के लिए मेडिशिन बनाना बंद कर दूँगी जिसे सुनकर रेंटरो काफी ज़्यादा सौक हो जाता है फिर हम देखते हैं कुसूरी अपनी पॉकर से एक दवाई निकालती है और ये रिवर्सिंग फॉर्मूला था जिसको की कुसूरी ने एमर्जनसी के लिए रखा था उसे निकाल कर उपीने लेगती है जिसे देखकर रेंटरो काफी ज़्यादा सौक होता है क्योंकि उसे लग रहा था मेडिसिन और नानो को देगी तर बोलता है कुसूरी तुमने ये क्या किया मुझे तो लगा था तुम ये नानो को दोगी कुसूरी बोलती हाँ मैंने वसाई सोच था लेकिन अगर मैं इसे पी लूँगी तो मेरा चेरा बदल जाएगा और नानो मुझे पिचार नहीं पाएगी और मैं नानो को भटका सकती हूँ और ओ अपनी केल फॉर्म में आ जाती है कुसूरी को देकर काफी जादा सर्मा जाता है क्यूंकि कुसूरी के संतरे रेंतरों के हाट में लग रहे थे कुसूरी एक रसी निकल थी है और बोलती है हमें इसी से नानो को बानना पड़ेगा और हम जाकर केमिस्टरी लैप से रिवर्सिंग मेडिशिन लाएंगे ओ दोनों जैसे ही भाहन निकलते हैं नानो बाहरी खड़ी थी ओ कुसूरी के हाथ में रसी देकर काफी जदा सप्राइज होती है कुसुरी जिस रस्ती से नानो को बांगनि थी, भागते हुए देखकर नानो उसके पीछे पड़ जाती है, और नानो जाकर रेंतारो को पकट लेती है, और उसे लगातार किस कर रही थी, तभी वहां पर कुसुरी आ जाती है, और कुसूरी उसे रिवर्सिंग फॉर्मूला पिला देती है जिसे पीने के बाद नानो वे उस हो जाती है कुसूरी बोलती है जब नानो उठेगी ओ फिर से ठीक हो जाएगी और कुसूरी अपनी बच्चे वाली फॉर्म में आ गई थी और बोलती है क्या यह सब तुम्हारा फॉर्म लाता रेंठारो रेंठारो बोलती है नहीं नहीं यहीं तो सिर्फ मैं नानो को भच्काने के लिए किया तुम्हारे पहले फॉर्म में चली जाओगी तो तुम्हारी रच्ची खुल जाएगे सुनकर कुसूरी काफी जादा इंप्रेस हो जाती है और रेंता रो अपनी सारे गल्फेंज को फॉर्मला पिला देता है और सारी गल्फेंज को नर्सरी आफिस में लेकर सुला देता है कुछ समय के बाद उस अभी उठ जाते ही उन सब को कुछ भी याद नहीं आ रहा था लेकिन तब भी हाकरी को याद आ जाता है कि उसने काराने को किस किया था जो सोच करो काफी जादा सर्मा जाती है लेकिन काराने को कुछ याद नहीं था हाकरी उसे याद करवाने लगते हैं जब कारने को यह याद आता है तो ऑजकन व्हुती हैं लेकछन अगर आगे ऐसा प्रोबलम आता है तो हम दोनों मिलकर उसका सामना करेंगे और ये मैं तुमसे प्रामिस करती हूँ जिसे सुनकर कुसूरी काफी ज़्यादा खुस होती है रेंतारों बोलता है मैं कभी नहीं चाहता तुम तुम्हारे पासन को छोड़ो मैं तुम्हें इसलिए प्यार करता हूँ क्योंकि तुम एडिशन बनाने के लिए एकडम पागल हो यह लाइन सुनकर रेंतारों के सारे गर्फिंड उसके तारिफ करने लगते हैं सुनकर कुसूरी थोड़ा इमस्नाल हो जाती है और रेंतारों को जाकर गले लगा कर उसे किस करने लगती है और यहां पर ही एपिसोड करते हैं आपको विडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में बताए